हिमाचल में कुदरत का कहर लगातार जारी है। पिछले 11 दिनों से हिमाचल प्रदेश दरक रहा है। एक खूबसूरत शहर शिमला धंस रहा है। अब तक इकहत्तर से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। नुकसान का आंकड़ा दस हजार करोड़ के पार हो चुका है। कई लोग अपने घर बार छोड़कर जा चुके हैं। पल पल खतरे का सायरन बज रहा है। तबाही की टिकटिक हो रही है। देवभूमि की जनता ने सदी की सबसे भीषण तबाही अब देखी है। मौसम विभाग ने आज भी राज्य में बारिश का अलर्ट जारी कर दिया है, यानी आज भी हिमाचल के कई इलाकों में भारी बारिश हो सकती है और भारी बारिश और लैंडस्लाइड की घटनाओं को देखते हुए शिमला शहर और ग्रामीण में आज भी स्कूल और कॉलेजेस को बंद किया गया है। हिमाचल से लगातार तबाही की तस्वीरें सामने आ रही हैं। सबसे ज्यादा हालात शिमला, मंडी और कांगड़ा में खराब हुए हैं। हालात कैसे हैं इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि यहां आर्मी को मोर्चे संभालना पड़ रहा है। आर्मी, एयरफोर्स, एनडीआरएफ और एसडीआरएफ की टीमें लगातार लोगों के रेस्क्यू करके उन्हें सुरक्षित जगहों पर शिफ्ट कर रही है। वहीं शिमला में लैंडस्लाइड के बाद इमारत के मलबे को हटाने का काम जारी है। जो मंदिर की दीवार गिरी थी उस मलबे में अभी भी कई लोग कई लोग दबे हुए हैं और उनको निकालने के लिए लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है।
हम himachal pradesh के शिमला के समर हिल्स इलाके में मौजूद हैं। आपको बता दें कि वही जगह है जहां पर 14 अगस्त को सुबह 7 बजे के आसपास बादल फटा, जिसकी वजह से लैंडस्लाइड हुई। सबसे पहले लैंडस्लाइड की वजह से और बादल फटने की वजह से जो रेलवे ट्रैक था वो क्षतिग्रस्त हुआ और उसके बाद रेलवे ट्रैक के बाद नीचे यानी लगभग 1 से 1.5 किलोमीटर तक जब मलबा नीचे आया तो जो शिव मंदिर बीच में पड़ा, जो प्राचीन शिव मंदिर था, वो लैंडस्लाइड की चपेट में आ गया। लैंडस्लाइड की चपेट में आने के बाद शिव मंदिर जो है पूरी तरह से तहस नहस हो गया और उसका मलबा जो है लगभग 2 से 3 किलोमीटर तक नीचे आ गया। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह से लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। पिछले 3 दिन से लगातार ये रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है और आज यानी कि सुबह 7 बजे से आज ये चौथा दिन है जब रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं एसडीआरएफ के जवान, एनडीआरएफ के जवान, इंडियन आर्मी के जवान, himachal pradesh पुलिस के जो जवान हैं वो साथ साथ himachal pradesh फायर सर्विसेज के जो लोग हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो चला रहे हैं। कोशिश की जा रही है कि जितने लोग दबे हुए हैं मलबे में उनको जल्द से जल्द निकाला जाए। अब तक का 14 शव बरामद किए जा, जा चुके हैं। तस्वीरों में आप ये भी देख सकते हैं कि किस तरह से जो फायर सर्विसेज के जो लोग हैं, जो ऑफिसर्स हैं, वो एक प्रेशर, प्रेशर पानी का प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि जो मिट्टी है वो जल्द से जल्द साफ हो जाए और आसपास जो है ये देखा जाए कि क्या और भी शव तो बरामद नहीं है। तो रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार यहाँ पर जारी है। अलग अलग जो एजेंसीज हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। पानी का प्रेशर बनाकर मिट्टी हटाने की कोशिश की जा रही है। स्थानीय लोग भी जो हैं वो यहाँ पर हैं और वो स्थानीय लोग जो हैं वो प्रशासन की मदद कर रहे हैं, चाहे वो खाना पीने की व्यवस्था हो उसकी भी पूरी तैयारी यहाँ पर की जा रही है।
ताकि जो है जल्द से जल्द रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो पूरा हो सके। अगर कुछ लोग दबे हैं तो उनको जो है जल्द से जल्द निकाला जाए। अब तक चौदह शव जो है वो बरामद हो चुके हैं। फायर सर्विसेज के जो लोग हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि पानी का प्रेशर बनाकर मिट्टी जो है वो हटाई जाए और जो शव अगर दबे हैं उनको तो बरामद किया जाए। आप तस्वीरों में देखिए कैसे जो कैसे जो स्थानीय लोग हैं उन्होंने यहाँ पर जो जवान हैं उनके लिए खाने की व्यवस्था भी की है और ना सिर्फ स्थानीय लोग मदद कर रहे हैं बल्कि प्रशासन भी पूरी तरह से सजग है। अगर हम रेस्क्यू ऑपरेशन की बात करें, हिमाचल प्रदेश के अकेले हम बात करें तो तबाही लगातार जारी है। हमने देखा कि किस तरह से न सिर्फ शिमला बल्कि अलग अलग इलाकों से तबाही का मंजर आ रहा है। अब तक जो है साठ से ज़्यादा लोगों की मौत लगातार हो रही बारिश और लैंडस्लाइड की वजह से हो चुकी है।
मलबे की चपेट में आए शिव मंदिर पूरी तरह तबाह हो गया और अभी भी लोगों के शवों की तलाश की जा रही है। वहीं इस हादसे में बचे इकलौते शख्स से हमारे संवाददाता पीयूष मिश्रा ने बात की। राम सिंह ने हादसे के दिन की एक एक तस्वीर को अपनी आंखों से देखा। सुनिए राम सिंह ने क्या कहा।
वो कहावत है ना, जाको रखे साइयां मार सके ना कोई। हमारे साथ हैं राम सिंह, जो शिमला में हुई लैंडस्लाइड की चपेट में आए शिव मंदिर में अकेले सर्वाइवर हैं। इनसे बात करते हैं, समझते हैं कि क्या हुआ था जिस दिन लैंडस्लाइड हुई, जिस दिन बादल फटा और पूरा शिव मंदिर ढह गया। राम सिंह जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ क्या हुआ था उस दिन, आप कहाँ पर थे जब बादल फटा नीचे आया?
वो मैं कमरे में था जी, ऊपर पंडित जी वाले कमरे में था, सोया हुआ था मैं।
कितने बजे की बात होगी?
सात एक बजे की बात है। बस जब सोया हुआ था, बस पैर गिरी छत में, वो सारा बैठ गया, मैं दबा दब गया मैं। फिर
आपने क्या क्या देखा ये बताइए?
क्या देखना जी, पैर गिरते देखा।
पानी भी काफी मात्रा में आया?
हाँ जी, हाँ जी, बहुत आया।
फिर आप कैसे निकले, पूरी बात बताइए, और कितनी देर तक आप अंदर दबे रहे?
मैं कम से कम दस मिनट तक दबे रहा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।